करनाटक में सत्ताधारी भारतिय जनता पार्टी के विधायक का एक महिला के साथ बद सलूगी का वीडियो सामने आया है सोशल मेडिया पर ये वीडियो तेजी से वारल हो रहा है इस वीडियो के वारल होने के बाद विपक्षी कॉंग्रिस ने सत्ताधारी बीजेपी के खिलाप मोर्चा खोल दिया है कॉंग्रिस ने बीजेपी को महिला विरोधी बताते हुए हमना बोला है वाइरल हो रहे वीडियो में करनाटक के महादेवपुरा से बीजेपी के विधायक अरविंद लिम्बावली महिला के साथ बदसलू की करते नजर आ रहे हैं बीजेपी विधायक अरविंद लिम्बावली का ये वीडियो तब का बता जा रहा है जब वे बैंगलूरू में भारी बारिश के बाद जल जमाव का हाल जानने के लिए राउन पर निकले थे इस दरान एक महिला सरकारी जमीन पर कबजा समेत कुछ अन्य मसलों को लेकर विधायक से बात करने के कोशिस कर रही थी वीडियो में साफ नजर आ रहा है कि विधायक के पीछे एक महिला हाथ में कागज लिए उनसे बात करने के कोशिस कर रही है महिला विधायक को शिकायत पत्र सौपने और बात करने की कोशिस कर रही थी इस पर विधायक अचानक पिछे मुड़े और महिला पर भड़क उठे विधायक ने महिला के हाथ से अकागत छीन लिया और अब शब्द भी कहे और खूब खरी खोटी सुनाई इतने से भी मन नहीं भरा तो बीजेपी के विधायक ने महिला पुलिस कर्मियों को बुला कर महिला को हिदासत मिलेने के लिए कहा विधायक के कहने पर पहुंची महिला पुलिस कर्मिय उस महिला को पकड़ कर ले गई विज़ेपी विधायक अर्विंद लिम्बावली का ये वीडियो अब सोशल मीडिया पर वारल हो रहा है अब देखना ये होगा कि आखिर पार्टी ऐसे विधायक पर क्या कारिवाई करती है हलाकि इस तरह की बदसलूकी पर क्या कारिवाई होनी चाहिए आप कॉमेंट सक्षम में हमें जरूर बताएं इस वीडियो में फिलालत नहीं